हेई गाइस माइम इस अनुराधा वेलकम तो आट चैनल जीके गाइड़न से नॉलेज हैपी मॉनिंग टो लॉफ ही कैसी है मेरी जीके फैमिली आई होप सभी अच्छे होंगे अपनी सेहत फैमिली और पढ़ाई काफे चेस रखें यह वीडियो आपको इन सभी एक्जाम के सा साथ हर उस एक्जाम में फायदा पूचाए कि जहां पी करेंट अफिर और स्टेटिक पूशन पूचा जाता है तो चलिए शुरूरत करते हैं आज के मारी रैपिड फायर राउंड के और सबसे पहले जान लेते हैं कुछ खास दिन के बारे में सेकिंड जून को तेलंगाना स्टेट फोर्मेशन डे की रूप में भी सेलिवेट के जाता है मतलब कि इस दिन स्टेट है एक नभाना था फिर क्लोबल रनिंग डे लोबल रनिंग टी रर्निंग मुझे परसनली बहुत पसंद है वह आप में से किस किसको पसंद है आप बता सकते कमेड सेक्शन के अंदर आज ये डिर भी है और साथी साथ एक और देहें जिसे हम कुछ जादा इंपोर्टेंस नहीं देते हैं शायद और नेगटिवीटी भी रखते हैं इनके पुरती इंटरनेशनल सेक्स वर्कर्स दे ये जून टू तो को ही सेलबेट के जाता है आज का मारा पहला कोशन है मिनिस्ट्री ओफ होम अफेर्स एमेची ने नौटिफिकेशन इशू किया है सर्चेंशिप एक्ट 1955 के अंदर ग्रैंट करने के लिए सर्चेंशिप जो की नोन मुस्लिम पीपल हैं कौन-कौन सी कंट्री से हमें ये बताना है हमारे पहला ओप्शन है अफगानिस्तान फिर पा सरोगा सी क्योंकि मायमार नहीं है इसके अंदर इसके अंदर अफगानिस्तान पाकिस्तान और बंगला देश है चले जान लेते हैं इसके बारे में यह आप मैप में देख सकते हैं यह पाकिस्तान है यह अफगानिस्तान है और यह बंगला देश है इसके इन देशों से नोन कि non muslim people हैं वो citizenship के लिए apply कर सकते हैं जो कि अफगानिस्तान, बंगलादेश और पाकिस्तान से आए हैं और 13 डिस्टिक जो 5 स्टेट है हमारे गुजरात, राजिस्तान, 36 गड़, हरियाना, पंजाब उसके अंदर रह रहे हैं हमारा दूसरा कोशन क्या है, recently Supreme Court है, उन्हें सकॉप बढ़ा दिया है, section 304B का, Indian Penal Court का तो हमें बताने हैं यह किस से related है, यह है, इसके पहला option है हमारा child protection, दूसरा है dowry death, फिर है environment pollution, फिर है protection of SC community, तुमारा answer क्योंगा, हमारा answer होगा B, क्योंकि यह dowry death से related है section 304B, इसके according, कोई भी case, जो की dowry death के अंदर आता है, जिसके अंदर woman है, वो उसकी death हुई है जैसे या फिर कोई भी body के अंदर injury हुई है, normal conditions के अंदर जो नहीं हो सकती है, उसके अंदर marriage के 7 साल के अंदर फिर क्या है, वो उसने सफर की है, कोई भी cruelty या harassment अपने husband या फिर उसकी family से, उसकी death से पहले dowry के, dowry से related, dowry death है, वो 40% से 50% हमारी country के अंदर देखने को मिली है 1990 से, 1999 से 2018 तक, 2019 के अंदर ही हमें 7,115 cases देखने को मिले हैं, जो की register हुए है जो register नहीं हुए है, उनके बारे तो हम idea भी नहीं लगा सकते है अगल question क्या है हमारा, स्रीविली पुथ्थूर, मेगा मलाई, tiger reserve है जिसे SMTR बुला है जाता है, ये कौनसे state के अंदर located है, तमिलनाडू, करनाट का, केरला, अंदर प्रतेश नमारा answer क्या होगा, हमारा answer होगा, A, क्योंकि ये तमिलनाडू state के अंदर है चले जान लेते हैं इसके बारे में, ये एक tiger reserve है, जो तमिलनाडू में है फिर ये है, ये एक buffer zone की तरह काम करता है, पेरियार tiger reserve के से के related और इसके अंदर excellent genetic exchange देखने को मिलता है, टाइगर का अनमालाई reason से अगला question क्या है, बाल सवराज covid care portal, कौन से commission के अंदर काम करता है national commission for protection of child right, national statical commission, competition commission of india, then national human right commission of india हमारा answer क्या होगा, हमारा answer होगा, A, चलनी जान लेते हैं इसके बारे में recently क्या होगा है, national commission for protection of child right, ncpcr, जिसे हम इन चॉट बोलते है उसने extend कर दिया है, जो की use किया जाता है, बाल सवराज covid care के लिए इस portal को, ताकि trafficking, track किया जा सके, trafficking में वह तो बहुत गला चीज़ होती है track किया जा सके, children's को, जिन्होंने अपने parents को खो दिया है, covid-19 के time पे इसके थुरू, ncpcr को क्या होगी, इनी duties perform करने में, एक monitoring authority के तहत, 109 के अंदर, जो की है, jubiline justice act 2015 का help करेंगे अगला question क्या है हमारा, right to freedom of speech and expression, ये कौन से article के अंदर आता है, हमारा पहला option है, article 16, article 17, article 18, ये फिर article 19 हमारा answer क्या होगा, हमारा answer होगा, दी, चलिए जान लेते इसके बारे में, ये क्यों news में है recently क्या हुआ है, कि IT related काफी सारे rules लाए गए है, 2021 के अंदर, उससे related काफी बार ये news में आ जाता है, तो इस बज़े से भी important हो जाता है चलिए इसको देख लेते है, article 19 है, वो guarantee देता है, हमे freedom of speech and expression, हमारे अपने views, opinion, beliefs या फिर convictions हम जो freely बता सकते हैं, अपने मुह से बोल कर, या फिर writing में, या फिर printing में, या फिर picture के दुरू, या फिर और भी किसी या other manner के अंदर फिर क्या है, sedition, करनाटका के अंदर case हुआ है, supreme court के अंदर, वहाँ पे दो चैनल्स है, उनके उपर बार-बार forcefully, उन्होंने supreme court के अंदर, अपने petition डाली, कि हमारे जो freedom of speech and expression है, उसको, उसका हनन किया जा रहा है, उससे related भी यही news में है, तो जान लेते हैं, हम sedition के बारे म इसके अंदर, punishment डी जाती है, section 124A के अंदर, इसके अंदर क्या हो है, तीन साल से लेकर, lifetime की भी imprisonment डी जा सकती है, कैद डी की जा सकती है, और इसके अंदर, जुर्माना भी add किया जा सकता है, अगला कोशन क्या है, इन सभी statement को consider करना है, the state of ransomware 2021 के अंदर, जो report आई है, उसस ransomware attack के अंदर, और इंडिया के top list में आता है, 30 countries के अंदर, जिनके अंदर ransomware attack जाते देखने को मलते है, 68% जो Indian organizations है, वो hit हो चुकी है अब तक, ransomware पिछले 12 महिने के अंदर, हमारे options है, हमें बताना है कि इन से कौन सा correct है, हमारे options है, first and second, second and third, first and third, या फिर सभी के सभी, मारा answer क्या होगा, हमारा answer होगा, D, क्योंकि ये सभी कि सभी statement है, इंडिया 30, top 30 countries के अंदर है, पहले नंबर पे कौन है, ये बताईए, comment section के अंदर, जान लेते हैं, 67% Indian organizations ऐसी है, जिनका data encrypted था, और उन्हें पैसे देने के बाद में, वोन्हें अपना data recover कर लिया है, जो की global average है, 32 percent, 86% Indian organization ऐसी है, जिनोंने cyber attack है, उसको देखा है, कि वो और भी ज़्यादा complex हो गया है, और उनकी IT teams भी उसे handle नहीं कर पा रही है, फिर देख लेते हैं, कुछ और बात हैं, इसके बारे में, 8% data है, वो पैसे देने के बाद में, पूर्धी तरह से recover हो जाता है, ransomware के अंदर, 29% data ऐसा है, जो आदे से ज़्यादा recover हो जाता है, payment करने के बाद में, और 65% average amount है, data की recover होने के बाद में, payment के बाद में, recover होने की payment के बाद में, अगला question क्या है हमारा, MB tag, इंडिया क्या first indigenous temperature data logger development है, यह सा दिखा देता है, यह किसके दुआरा बने आया गया हमें यह बताने है, IIT roper, खानपूर, रुड़की या फिर डली, हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर होगा, IIT roper IIT roper है, उसने develop किया है, MB tag को, जो कि हमारा first indigenous temperature data logger है, जो कि cold chain management के अंदर काम आएगा, और यह detect कर सकता है, यह detect कर सकता है temperature को minus 40 से लेकर, plus 80 degrees के अंदर, किसी भी time zone के अंदर, 90 days के लिए, एक बार चार्ज होने के बाद में, जैसे कि और market के अंदर, डिवाइस अवेलबल है और इसके अंदर data, इसके अंदर data है, वो 30 से लेकर, 60 days के duration के लिए, रिकॉर्ड किया जा सकता है, इसके अंदर, इसकी information है, वो हमें help करेंगे, transportation के अंदर, vaccine की, जैसे की COVID-19 की vaccines है, यह फिर organs है, हमारे जो अंग होते हैं, वो, और blood का transportation करने में help करेंगे, अगला question क्या हमार International Astronomical Union, AIU, इसने approved किया है, आर्ट नाम, जो की feature करेंगे, moon को, यह कौन सी language की अंदर है, हमें यह बताना है, English, Chinese, Japanese, French, इसने approved किया है, आर्ट चैनीज, मुझे पता है, किसी को भी कोशी नहीं होगी, इसको देखकर, बट यह सच है, International Astronomical Union, AIU, इसने approved किया है, आर्ट चैनीज नेम को, जो की feature करेंगे, जो की feature करेंगे, एरिया को moon के around, जो की moon के एरिया को feature करेंगे, लास्ट इर क्या हुआ था, चैना का जो spacecraft है, चैंग E-5 प्रॉब, यह लैंड किया था, इन प्लेसेज के आसपास में, और collect की इसने sample, और फिर lunar surface की sample collect करके, उन्हें धर्ती पर बेजा था, और चैना है, वो 2010 से ही, जोग्रॉफिकल एंटिटीज को नाम दे रहा है, अगला कुशन के हमारा white monument, यह news में देखने को मिलता है, इसके अंदर बताया गया है कि 4000 years पहले, memorial बनाया गया था, जो की located है कौन सी country के अंदर, इस्राइल, सौधिय अरबिया, अमेरिका या फिर सीरिया, मारा answer क्या होगा, मारा answer होगा, सीरिया, जान लेते हैं इसके बारे में थोड़ा और, एक नई study के according बताया गया है कि 4000 years पहले, war memorial बनाया गया था, जिसे white monument थाम दिया गया है, सीरिया के अंदर बनाया गया था, ताकि soldiers है, उनको owner किया जा सके, जो की battle जो लड़ाई हुई थी, उसके अंदर, मारे गये थे, फिर कहा है, white monument है, वो कुछ सालों पहले देखने को मिला था, execute किया गया था, मतलब कि, execute किया गया था, निकाला गया था, खोजा गया था, और इसके अंदर पाई गये थे, जो adult males हैं, उनके bureau, उनके आफशेश पाई गये थे, और माना गया है, कि यह memorial है, वो community dead के बारे में, बताता है, ना कि, symbol के रूप में, जो victory हासल हुई थी, उनके enemies के उपर, अगला कुश्चन हमारा, last and final कुश्चन है, लिथोरिया मीरा, यह discover किया गया है, rain forest के अंदर, नुगिनिया के अंदर, यह क्या है, यह snake है, frog है, lizard है, crocodile है, हमारा answer क्या होगा, हमारा answer होगा, B, क्योंकि यह frog है, यह सा दिखाई देता है, एक team है, Australian scientist की, उसने इस species को discover किया है फ्रोग की rain forest के अंदर, नुगिनिया के अंदर, इसे चोकलेट फ्रोग भी बुलाया जाता है, क्योंकि इसका color है, वो चोकलेट के तरह दिखाई देता है, यह आप इस picture में देख भी सकते हैं, यह Australian tree frog genus Littoria, इस से बिलोंग करते हैं, इस species से बिलोंग करते हैं, इस लिए इसपिसे हैं, उसको Littoria मीरा की नाम दिया गया है, यह closest यह closest species है, Australian green tree frog genus Yes you